वाहि गुरुजी का खाल साव वाहि गुरुजी की फते ताकि सोबा चैनल ते तो हाड़ा स्वागत है किताबा पड़न लिखन चे थोड़ी जैवी रुची रखन वाला एक वी इदन दा बंदा लबना अउखा है जिनने कदे महान कोश वेखिया पड़िया ना होए महान कोश पंथरतन पाईकान सिंग जी नब्बा तिनादी अनमोलक रचना है जो के शेफ अरवरी उन्नी सो शब्वी नू लिखती रूप देविच पूरा होया पर शपना अजे बाकी सी इस कोश नू लिखंदा ख्याल के में बनिया एक कोश नू शापन देविच की की दिखता आईया के में शपया इस सारी जानकारी सरदार नब्बा जी ने खुद महान कोश दी पूम का देविच जिकर कीता है पाई सहिब जी दस दिया पिठारा सो ठानवे नू पंडट तारा सिंग जी नरोतम उनना दा लिखिया होया गोर गिरारत कोश पड़िया ते ओदे तो थोड़ा समाबाद पाई हजारा सिंग जी जो के पाई सह पाई वीर सिंग जी दे नना जी लग दे सी उनना दा लिखिया होया सिरी गुरू गरंथ कोश पढ़या इदोवेः कोशानों पड़के मान देवेच ख्याल आया पि जो शबद तान गुरु गरंथ से महराँ जी दे इन्हा दोणा कोशान देविच्चों बाकी रे गया उवी सारे शामल करके इनना दोवा कोशां दे शब्द भी शामल करके अक्खरते मातरा दे करम अनसार सारे शब्दानों जोड़के एक उत्मते वड़ा कोश लिखे आजावे जिस कोश नो पढ़के आउन वालिया पीडियानों जादा लाब पराबतो वे एस इच्छा दे पूर्ती दे वास्ते सरदार नबा जी ने विचार दे नाल स्री गुरु गरंसे महराज जिदा पाठ अरंब कीता पांच साला दे लगातार मेनतों बाद संपूरंता हुई पांच साल पाठ कर देया सारे शब्दानों नोड कीता फिर जदों शब्दानों करम अनुसार परो के सरदार नबा जी होने लिखन लगे ता उन्ना दे विच एक अंग्रेजी दी वड़ी किताब हाथ लगी इस किताब नो पढ़िया ते पढ़ के मानदा ख्याल फिर बदल गया हुन मानदे विच ख्याल आया के सिख साहित दे लई वी इससे तरांदा एक वड़ा कोश त्यार उना चाहिदा है जिस दे विच गुर्बानितों इलावा सिख मात दे नाल सबंदिक हुर जने गरंथ ने उन्ना दे विच जड़े शब्द या उन्ना दा वी जो गरीती दे नाल जिकर कीता गया हुवे ते हूर तर्मा दे बारे पाशामा दे बारे वी जिकर हुवे इस सारे ख्याल दे अनुसार उन्ने सो शे दे विच सरदार नबा जी ने सिरी दस्म गरंथ दा पाट शुरू कीता उस तो बाद पाई गुरदास जी दी आं वारा कबे तस्वईये फिर नाली पाई नंदलाल जी दी रचना सरबलो गरंथ गुर सुबा पाई मनी सिंग जी दिया लिखिया साखिया गुर महमा परकाश गुर बिलास कवी राज पाई संतोक सिंग जी दी महान रचना सिरी गुर नानक परकाश सिरी गुर परताब सूर्ज गरंथ फिर इसे तरह सरदार रतन सिंग जी पंगू उन्ना दे वलों लिखिया सिरी गुर पंथ परकाश इतियाद को होर बहुत सारे गरंथानों विचार विचार के पड़िया इन्ना सारे गरंथान दा अधियान करके नाल नाल शब्द नोट कीते गए ते पाई सहिब ने इति एक का महुर कीता के समें समें दे जड़े शरूमनी विदवान ने उन्ना दिया लिखतानों वेक के उन्ना दे नाल सम्मत दे साल मिला के कोशानों देखके अर्थ पाव अर्थ लबन्दा जतन कीता इदां कई सालां दी मेनत तों बाद अखीर अठाई वैसाख दास मई उन्नी सो बारा नू जदों सरदार नबा जी रियास्त दी एहल कारी नू शड़के गर्मिया दी यां शुटियां कटन दे लई कश्मीर गए तां ओ थे कश्मीर दे विच 39 मई नू तान सिरी गुरु गरंसे महराजी दे चरना पास अरदास बेंती करके कोश लिखना शुरू कर दिता तकरीबन 14 साल दी मेहनत तों बाद 25 माग 6 फरवरी 1929 महान कोश लिखती रूप दे वे जिसम पूरन होया अजे सिर्फ लिखत होई सी शापना अजे बाकी सी हुन शापन दी चिंता होई क्योंके महराजा बिरजेंदर सिंग फरीद कोट वाले जिन्ना ने इसारा गरंथ शपॉन दा पाई सेव दे नाल वादा कीता सी उच चलाना कर चुके सी ते दूजे पासे महराजा अरिप दमन सिंग जिन्ना ने कोश्ड वास ते माईकी तोर ते वावा सहता देन दा वादा कीता सी उन्ना नूमी अंग्रेज सरकार ने गदी तो ला दिता सी ते नबा विरासत गोरा शाही परबंदकां दे हाथ चली गई गोरा शाही परबंदकां ने खजाना खाली कह के गरंथ नो शिपाउन तो साफ इनकार कर दिता हुन पाई कान सिंग जिनाबा सारे पासे आँ तो हार हम के बै गए गए ता इस तरह मिरास बैठे हुए पाई सेब जी नो कोज सुहिर्द सजना ने एस लाद दिती के तुसें पांचसो गाहक पहला त्यार करो तो उनना पांचसो दे कोलों बन दे हुए पैसे आँ दे विच्छों अदी रकम पहला लेलो अडवांस दे विच्छ तो उदे नाल जड़ी रकम त्यार हुए तुसें सारे गरंथ नो शपवा सक दे हुए इस बनी हुए सलाद दे अनसार एक हजार कापी कोश दे विच्छों कुछ शब्द लेके नमूने रूप दे विच्छ छाप के उए एक हजार कापी वंडी गई नाल नाल अखबारां दे विच्छ इस्तियार भी दिते गए पर नौम हिन्या दे बाद भी सिर्फ दो सु कापी दे गाहक ही मिले उन सरदार नबा जी हूर परिशान हो गए निराश हो गए अखीर महराजा पटे आला दे सिवा दे विच अरजी पेजी के जे कर तुसें तिन सो कापियां खरीद लो ताँ ए पंथक का अरज दे विच साड़नू सहाईता मिल सकती है तुसें जरूर किरपा करो अरजी नो पढ़के पटे आले दे महराजा पपिंदर सिंग ने पाई साहब नो चाहल सद लिया चाहल सद के एक अक्तूबर उननी सो सताई नो गालबात होई सरदार कान सिंग जी दे नाल गाल करके महराजा पपिंदर सिंग ने किया इस सारा कोश जो तुसें लिखिया दरबार पटे आला दे खर्चते शापिया जावेगा पर तुसीं एद्दा करो जो पेशगी अडवांस दे विच दोसो गाहकां तो लई है ओ उनना नो वापस मोड दियो सरदार नबा जी लिख दे या पि मैं सारे पैसे जिनना जिनना दे कोलों ले सी ता नवाद दे सहत उनना नो रकम वापस मोड दिती शबी अक्तूबर उननी सो सताई नो सुदर्शन प्रेस सिरियमर्त सरसाहिब दे विच कोश शपना शुरू होया तकरीबन टाई साल दी मेनत तों बाद वसाखी वाले देन एक वैसाख तेरा अप्रेल उननी सो तीनो शपाई दा काम पूरा होया एस कोश नो शापन दे विच बटेयाला दरबार दे तकरीबन कविंजा हजार रपई खर्चोए महान कोश पहली बार चार पागा दे विच शापया गया ते एदे पेज सी 3330 पर बाद दे विच पाशावी पाग ने एचार पागा नो एके जिल्त दे विच संकोच के शाप दिता ते एदा मूल वी वावा कटा दिता तांके खरीदन वालियानो मुशकल ना यावे महान कोश नो शुरूत नो लेके शब्दान दा संग्रे करन दे विच लिखन दे विच ते परूफ सोद सोद के उननो एड करन दे विच पाई सेव पाईकान सिंग जी नबानो तकरीबन अठाई साल दा लंबा समा लगा महान कोश दे विच शब्दान दे तातुआं बारे इतिहास बारे साइंस बारे बनस्पती दे बारे बिमारियां ते उनना दियां दवाईयां दे बारे जड़ी बुटियां दे बारे वाख वाख तर्मा दे बारे उनना दे रिचैतियां दे बारे संगीत दे बारे संगीत बुजारतां दे बारे, जनवरां दे बारे, वाख वाख गरन्थां दे बारे, ते गरन्थां दे विच लिखे शब्दां दे बारे, गरन्थकारां दे बारे, बहुत सुनी ते परुसे जोग जानकारी पाई सहीव जी ने शामल की तिया। सो एदा पाईकान सिंग जी नबादी ए बड़ी वड़ी का लना लगन मेहनत ते विद्वतादा परताक सबूत है पंजाबी लिप्पी देविच लिखिया हुया महान कोश असल देविच एस गरंथ दा पूरा नाम है गुर्शब्द रतनाकर महान कोश पाईकान सिंग जी नबादीया हूर भी काफी लिखताने पर सबतों वड़ी ते लंबा समाला के लिखी हुई लिखत महान कोश है तो हनु साठी ए वीडियो के में दे लगी इस दे बारे अपने सुजाब कमेंट बाक्स दे वेच जरूर देओ इदान दिया हूर वीडियो देखन दे ले साठी नाल जुड़े रो तानवाद